Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आप देख सकते हैं कि एनटीए के द्वारा एक नोटिस जारी किया गया है और इस नोटिस में बात की गई है jnu एंट्रेंस Exam की। ठीक है, सभी Exam हो रहे थे लेकिन एनटीए के द्वारा jnu से रिलेटेड जो है अभी कोई भी अपडेट नहीं आया था, तो हाल ही में ये जो है डाला गया। आप देख सकते हैं 20 सितंबर 2020 का ये नोटिस है और jnu का जो एंट्रेंस Exam है एम फिल, पी एच डी और एम ए वालों के लिए वो तय कर दिया गया है। ठीक है, 5 अक्टूबर से Exam शुरू हैं और 5 अक्टूबर में मैं बता दूं सुबह 9 बजे से 12 बजे तक पहली शिफ्ट होगी और उसके बाद जो है 3 बजे से 6 बजे तक की जो है दूसरी शिफ्ट होगी। एडमिट कार्ड जो है वो आ चुके हैं। 21 सितंबर डेट है, ठीक है ना, 21 सितंबर डेट दी, डेट दी गई है। तो याद रखें कि आज जो है 10 से 11 बजे के बीच जो है एडमिट कार्ड अभी अपलोड होगा। अभी से एडमिट कार्ड डाउनलोड ना करें, ठीक है। अभी जो है इस पर 21 सितंबर दिया हुआ है तो अभी 11 या फिर 10-11 बजे तक अपलोड हो जाएंगे एडमिट कार्ड। अगर किसी का डाउनलोड नहीं भी होता है तो उसे थोड़ा वेट करें, 3 से 4 बजे तक आराम से, या फिर रात में आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे तो ईजीली हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि सर्वर जो है क्रैश हो जाता है ज़्यादा, क्योंकि उसमें ज़्यादातर लोग जब डाउनलोड करते हैं तो सर्वर क्रैश हो जाता है। तो देख सकते हैं 5 अक्टूबर को ये 3 से 6 बजे वाली शिफ्ट रहेगी। यहाँ पर दे रखा है एम फिल, पी एच डी वगैरह और कौन-कौन से स्टडी जो फील्ड है उसके बारे में भी यहाँ पे बता रखा है। ठीक है, तो एक 6 अक्टूबर को होगा। और ये देखें ये नेट के एग्ज़ाम्स के बीच में करवाया जा रहा है। ठीक है, और हो सकता है कि कई ऐसे स्टूडेंट हो जिनका Exam जो है वो क्लैश हो जाए, नेट का भी और jnu का भी। ठीक है, तो देख सकते हैं आप 7 अक्टूबर में ये ये Exam होंगे। सभी की लिस्ट जो है वो आ गई है। तो लग रहा था कि ये जो Exam है अब NTA NET के द्वारा जो Exam कराया जा रहा है उसके बाद ही होगा, लेकिन हाल ही में इसकी जो है लिस्ट जारी कर दी गई है। ठीक है, तो ये अपडेट थी जो आपको देनी थी। Video पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को subscribe नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि ऐसी ही हायर एजुकेशन से रिलेटेड अपडेट जो है आपको मिलते रहे। Thanks for watching this video.